बिना प्याज लहसुन के सब्ज़ी के लिए हमने यहाँ लिया है ढाई सौ ग्राम पनीर, ढाई सौ ग्राम पत्ता गोभी, ढाई सौ ग्राम मटर के दाने और दो टमाटर, पाँच ग्रीन चिल्ली, दो रेड चिल्ली, दो तेज़पत्ता। सबको हल्के पानी से स्टीम कर लेंगे। हल्का सा बॉयल, ज़्यादा नहीं, पाँच छः मिनट के लिए स्टीम कर लेंगे। हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सब? आज मैं बनाऊँगी बिना प्याज बिना लहसुन के स्पाइसी मसालेदार बहुत ही टेस्टी सब्ज़ी, बहुत ही स्वादिष्ट, वो भी बिना प्याज लहसुन के भंडारे वाली नवरात्रि स्पेशल। तो चलिए शुरू करते हैं और बनाती हूँ बिना प्याज लहसुन की सब्ज़ी। तो ये सारे को एक दूसरे बर्तन में सारे को निकाल लेंगे। कढ़ाई गर्म हो चुका है, सरसों तेल डालेंगे, इसे अच्छे से गर्म करेंगे, नहीं तो इसकी स्मेल आने लगती है, कड़वाहट कड़वापन हल्का हल्का लगने लगता है। जीरा डालेंगे, ग्रीन चिल्ली डालेंगे, रेड चिल्ली डालेंगे, बंदा गोभी के छोटे छोटे पीसेज करके इसे चॉप करेंगे, टमाटर को भी इसी में ऐड करेंगे और सबको पेस्ट बना लेंगे बारीक छोटे छोटे टुकड़ों में। इसे पेस्ट तैयार कर लेंगे। पेस्ट हमने तैयार कर लिया। अब इसमें मटर के दाने जो बॉईल करके रखे थे उसमें ऐड करेंगे। ये बंदा गोभी टमाटर का जो पेस्ट बनाया उसको ऐड करेंगे। इसे चलाते हुए मीडियम फ्लेम पे अच्छे से भूनेंगे। धनिया पाउडर, मिर्चा पाउडर, हल्दी पाउडर ऐड करेंगे। स्वाद अनुसार नमक ऐड करेंगे। फिर इसे चलाएंगे। अब इसमें पनीर जो पनीर को ऐड करेंगे, सारे पनीर को डाल देंगे। फिर इसे अच्छे से सबको मिलाएंगे और ढक देंगे दस मिनट के लिए। ढकने के बाद पानी सूख अच्छे से भूनने के बाद इसमें पानी ऐड करेंगे। अच्छे से भून चुका है पत्ता गोभी मसाला टोटल। पानी ऐड करेंगे, ज़्यादा पानी ऐड नहीं करेंगे, ग्रेवी हल्का गाढ़ा ही रखना है। धनिया पत्ता ऐड करेंगे। अब काजू क्रश करके डालेंगे, ऑप्शनल है, चाहे तो डालें नहीं डालें, पर स्वाद ज़्यादा आती है इससे, इसलिए हमने यहाँ ऐड किया। तैयार है भंडारे वाली सब्जी, नवरात्रि स्पेशल पत्ता गोभी मटर दाने पनीर, मटर पनीर की सब्जी। फ्रेंड्स, वीडियो अगर अच्छी लगी हो तो लाइक करें, शेयर करें, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें, सब्सक्राइब करें, ताकि आने वाली नई वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिल जाए। इसे पूरी, पराठा, रोटी जिसके साथ खा, इसे ज़रूर ट्राई करें, सबको बेहद पसंद आएगी। आप खुद यकीन नहीं करेंगे कि बिना लहसुन प्याज कितना टेस्टी, इतना स्वादिष्ट सब्जी बनी है। फ्रेंड्स, मिलती हूँ फिर नेक्स्ट वीडियो में। Thanks for watching. जय हिंद।